नमस्कार दोस्तों, gud imli ki chatni ये इतनी टेस्टी होती है और इसको आप कई महीने तक इसको रख सकते हैं। फ्रिज में अगर आप रखोगे तो इसकी लाइफ और ज़्यादा बढ़ जाती है। और ये देखिए मैंने बस कल रात में इसको बनाया है। थोड़ी सी ये थिक है, आप चाहें तो इसको थोड़ा और पतला बना सकते हैं। बहुत टेस्टी होती है टिक्की के साथ, समोसे के साथ या फिर dahi bade के साथ। इसको दही भल्ले में भी डाल के बहुत अच्छी लगती है। तो इसको बनाना, gud imli ki chatni को बनाना बहुत आसान है। sonth डालकर भी सर्दियों में इसमें आप थोड़ा सा sonth पाउडर इसमें डाल सकते हैं। sonth डालने से क्या होता है कि सर्दियां हैं तो अच्छा रहता है। और ये देखिए छोटी डिब्बी मैंने बस ये वाला जो जार है ना, ये वाली जो बर्नी है इसमें से खाली किया है अभी, कल परसों में ही खाली करके और इसमें डाला। और ये बहुत पुरानी है फ्रिज में, हालांकि मैं प्लास्टिक में नहीं रखती हूँ, प्लास्टिक में नहीं रखना चाहिए। ये बस अब ख़त्म ही होने वाली है। मैंने इस जार को, इधर वाले को, बड़े वाले को खाली किया तो इसमें डाल दिया था। ये भी बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएगी। और चलिए इसकी recipe मैं आपको बताती हूँ। तो गुड़, देखिए imli को मैंने पहले क्या किया था, एक अंदाज से मैंने क्वांटिटी ले लिया था। जैसे कि आप imli के गूदे को, मतलब इसमें वो भी था, imli के बीज भी थे, तो वो मैंने भिगा दिया था, करीब चार पाँच घंटे पानी में भिगो करके रख दिया था imli को, imli के पल्प को, और उसके बाद उसके पानी को छान लिया है। ठीक है, उसका जो imli का रस है उसको छान लिया है। और अब मैंने घी, घी समझिए एक चम्मच, छोटा चम्मच घी गरम कर रही हूँ और इसमें मैं डाल रही हूँ हींग। हींग थोड़ी सी हींग डाल रही हूँ। हींग बहुत ज़्यादा तेज़ है, मेरी वो जो होती है ना ढेली वाली होती है वो वाली है, तो इसलिए थोड़ी ही डाली है। इसके बाद इसमें डाल रही हूँ ज़ीरा, ज़ीरे का छौंक लगा के। अब बस इसमें मैंने जो ये पानी वो किया है ना, छाना है, ये सिर्फ इसमें अभी imli का ही ये पानी है और कुछ नहीं है। तो ये देखिए मैंने अभी इसमें पानी और डालूँगी। पानी अच्छे से इसमें डालेगा, क्योंकि जब हम गुड़ डालेंगे ना, अच्छा अब इसमें गुड़ डालेंगे तो ये और गाढ़ी होती चली जाएगी, बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी, एकदम से जैसे चाशनी जैसी हो जाती है। और ये इसमें अब मैं गुड़ की जो क्वांटिटी है वो आप अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें आप डाल सकते हैं। गुड़ जैसे कि अगर आपको बहुत ज़्यादा मीठा चाहिए तो आप उसको थोड़ा गुड़ की क्वांटिटी बढ़ा दीजिए, और अगर आपको जैसा भी आपका स्वाद के अनुसार आप अपना इसमें गुड़ डाल सकते हैं। चीनी भी डाली जाती है, पर मैं चीनी नहीं डालती हूँ, शुगर थोड़ा सा हेल्थ की वजह से शुगर नहीं सही रहती है, तो ये गुड़ का इस्तेमाल करती हूँ। और छोटे ही, बहुत ज़्यादा छोटा टुकड़ा तो नहीं कर रही हूँ, बस इतने इतने बड़े टुकड़े कर रही हूँ, क्योंकि अभी ये धीमे धीमे आंच में आराम से अपने आप ही घुल जाएगा सारा। और खूब जैसे ये धीमे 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 पकेगा ना जब, तो जब ये जितना ज़्यादा पक जाता है तो इसकी वजह से टेस्ट तो अच्छा होता ही है और इसके साथ ही इसकी लाइफ ज़्यादा बढ़ जाती है। तो सारा तो नहीं डाल रही हूँ, पहले एक बार क्या करूँगी, जितना अभी आपको मैंने तीन बड़े बड़े टुकड़े दिखाए ना, वो उतने डाल मतलब उसमें से दो ही डाला है। और एक बार जब पूरा घुल जाएगा ना सारा, जब ये गुड़ घुल जाएगा तो एक बार हल्का सा टेस्ट करके देख लूँगी। अगर खट्टा ज़्यादा लगेगा तो और डाल दूँगी इसमें, अगर imli की खट्टास ज़्यादा लगेगी तो गुड़ थोड़ा और ऐड कर दूँगी बस। और इसके बाद अब इसमें चलिए डालते हैं सौंफ। ये सौंफ जो है वो मसाले वाली मोटी वाली सौंफ है, तो इसको हल्का सा जैसे कि दरदरा सा पीस लिया है, बहुत महीन पाउडर नहीं किया है। <clears throat> और इसको दो बड़े चम्मच भर के मैं इसमें डाल रही हूँ। और सौंफ हो गई। इसके बाद इसमें जाएगा वो काला नमक। काला नमक भी अभी हम डालेंगे। देखिए नमक हो गया, जैसे कि सॉल्ट हो गया है ना, और मिर्च हो गई, ये सारा कुछ आपको <clears throat> अपने टेस्ट के हिसाब से आप डालिएगा। तो ये देखिए मैं इसमें अब डाली हूँ, ये ब्लैक सॉल्ट है, काला नमक है। और इसमें आप डालने को चाहें तो आप sonth पाउडर, जैसा कि मैंने बताया, sonth का थोड़ा सा पाउडर, मतलब आधा चम्मच से थोड़ा कम, नहीं बहुत तेज़ हो जाएगा, वो आप डाल सकते हो। ये मैंने लाल मिर्च डाली है और लाल मिर्च का पाउडर। तो उस इस समय सर्दियों में अच्छा रहता है, sonth गर्म होती है। sonth बहुत से लोग नहीं जानते हैं, तो sonth क्या होता है ना, सूखी हुई जो अदरक होती है, इसमें वाइट नमक मैंने डाला है, तो जो सूखी हुई अदरक होती है ना, उसी को पीस के पाउडर उसका जो बनता है वो डलता है। और अब इसमें मैं डाली हूँ थोड़ा सा भुना हुआ जीरा, क्योंकि पहले भी हमने जीरे का छौंक लगा दिया, भुना हुआ जीरा। अब ये देखिए धीरे धीरे ये इतना पक गया है, अब इसको गैस को हमें बंद करना पड़ेगा, नहीं तो ये अभी रखने के बाद ये और ज़्यादा थिक हो जाएगा। इसमें आप छोटे-छोटे ड्राई फ्रूट्स कुछ डाल सकते हैं, चाहे खजूर के छोटे-छोटे टुकड़े डाल सकते हैं, किशमिश। मैं नहीं डाल रही हूँ, मेरे यहाँ बच्चों को उतना नहीं अच्छा लगता है फिर इसमें, तो वो मैं नहीं ऐड कर रही हूँ। और आप इसको आराम से, अभी तो सर्दियाँ हैं, बाहर ही रखिए चाहे, और जब थोड़ा सा आपको लगे कि अभी यूज़ नहीं आ रहा है कुछ, तो आप उसको फ्रिज में भी रख सकते हैं और कई महीने आपका ये चल जाती है, ख़राब नहीं होती है। तो आपको कैसी लगी ये recipe बताइएगा मुझे कमेंट करके, सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, ठीक लगे वीडियो तो शेयर भी करिएगा। Thank you.